समदुःख सुखः स्वस्थः समलोष्टास्मकाञ्चनः तुल्यप्रिया प्रियो धीरः तुल्यनिंदात्मसंस्तुतिः। प्रिय दर्शकों नमस्कार, एक बार फिर से उपस्थित हूं आप सबके सामने गुरुवार के कार्यक्रम में। कल मैंने आप लोगों को धन के लिए आप लोग बहुत सारे उपाय करते हैं, बहुत सारे साधन करते हैं, मेहनत व्यक्ति करने के बाद कैसे फिर भी धन को और वृद्धि में रखा जाए, व्यय को कैसे समुचित बनाया जाए, उस पर कार्यक्रम बनाया था। उसे जाकर के अवश्य देखिए। आज का कार्यक्रम भी चलने वाला नहीं है, इस वजह से ही मैं बना रहा हूं। पर एक बहुत अच्छा सवाल है जो प्रायः लोग मुझसे पूछते हैं और ये बड़ा अद्भुत भी है। पर उससे पहले आप लोग रविवार के कार्यक्रम के लिए अवश्य ही अपने सवाल मुझे लिख करके कमेंट में लिखिए और जय श्री कृष्णा कमेंट में अवश्य लिख दिया करिए कार्यक्रम देखने के बाद। जब कोई व्यक्ति मृत्यु को प्राप्त करता है, आसपास कोई ना कोई प्रत्येक दिन कुछ ना कुछ तो अशुभ और शुभ घटनाएं घटित होती ही हैं। तो जब कोई व्यक्ति मृत्यु को प्राप्त करता है तो आप लोगों ने देखा, मैं जब बहुत छोटा था तब से ये बात देखते आ रहा हूं और आप लोग भी देखते हैं कि उसके नाम पे दो मिनट का या पांच मिनट का मौन धारण कर लिया जाता है कि फलाना की जो है वो वो भगवान को प्यारे हो गए, भगवान ने उनको अपने पास बुला लिया, परम धाम को चले गए, उनके नाम पे दो मिनट का मौन धारण कर लो। तो एक जन है, मेरे व्हाट्सएप पे वो जुड़े हैं, उन्होंने मुझसे कहा कि पंडित जी क्या ये करना उचित है या कितना ये सही है। तो मैंने एक बात कहनी है और ये बिल्कुल शास्त्रोक्त भी है, ये अंग्रेजी परंपरा है दो मिनट का मौन धारण करना नहीं। हमारे सनातन पद्धति के आधार पर अगर कोई भी व्यक्ति मृत्यु को प्राप्त करता है तो उसके लिए मौन धारण करने की कोई आवश्यकता नहीं है। उसके नाम पे संकीर्तन, उसके नाम पे भागवत कथा का पाठ, उसके नाम पे नाम जप और उसके नाम पे दान पुण्य करने की विधि है। मौन धारण करने से उस आत्मा को कभी शांति नहीं मिलती। यह सब एक नंबर का झूठा बकवास है। ये जिसने भी प्रचलन में लाया था वो सिर्फ ईसाइयत पद्धति से युक्त होकर के, ईसाइयत पद्धति से प्रभावित होकर के हमको ये ढो करके दे दिया गया है कि लो ये मेरा मत्था है, तुम अपने माथ पे रख लो।
हमारे सनातन धर्म में कभी भी किसी के मृत्यु के बाद दो मिनट के मौन या पांच मिनट के मौन की बात होती ही नहीं है। ये कहीं भी इसके शास्त्र में ऐसे कोई वर्णन नहीं मिलते हैं। मृतक आत्मा के शांति और उसके आ, समुचित गति के लिए, श्रेष्ठ उत्थान और गति के लिए उसके नाम पे भागवत कथा का, उसके नाम पे संकीर्तन का, उसके नाम पे भागवत अनुरागियों का, साधु संत महात्मा और इन सब लोगों को भोजन, उन लोगों को दान, उन लोगों के निहित जितने भी कृत्य होते हैं धार्मिक कृत्य करने का विधान है। ऐसा कहीं भी नहीं लिखा है कि आप दो घंटे का या दो मिनट का मौन रखिए। यह सब एक नंबर की बेबुनियाद बकवास बात है। आगे से आपके आसपास अगर कोई भी व्यक्ति मृत्यु को प्राप्त हो और आपको कहीं मंच से सुनाई दे कि आइए फलाना साहब जो है वो निकल गए हैं, उनके नाम पे दो मिनट का मौन धारण करते हैं, तो मना कर दीजिएगा और सामने से होकर के ये बात कहिएगा कि नहीं, हमारे सनातन धर्म में और किसी भी तरीके से इसका कोई विधान नहीं है। कोई दो मिनट का मौन नहीं होता, कोई नहीं होता। आप उसके जगह पे भगवान संकीर्तन करवा सकते हैं, अखंड पाठ पढ़वा सकते हैं, रामचरितमानस सुंदरकांड आदि का पाठ करवा सकते हैं, और यही शास्त्रोक्त भी है। अब आइए गीता जी के श्लोक का अर्थ बता देता हूं। गीता जी के चौदहवें अध्याय के चौबीसवें श्लोक में भगवान ने बात कही है, जो ढेले में और सोने के टुकड़े में, जो प्राप्त होने की स्थिति में और ना प्राप्त होने की स्थिति में, क्योंकि जीवन प्राप्त करने का कोई चक्र कुचक्र नहीं है, आपको कोई आवश्यक नहीं कि रोज दिन कुछ ना कुछ मिलता ही रहेगा, कभी सूखा सूखा भी होता है। तो यहां पे भगवान ने यही बात की है कि जो प्रत्येक स्थिति में सम और सम दुख सुख चित, दो प्रत्येक सम स्थिति में रहे, प्रत्येक स्थिति में मतलब सुख और दुख में वो व्यक्ति, और कभी भी किसी के द्वारा निंदा से, किसी की स्तुति से उसको कोई विशेष प्रभाव में नहीं देखा जाता, स्वस्थ रहे जो, मतलब आप जरा विचार करके देखिए, हम मनुष्यों की समस्या यह है कि हम सोचते हैं उसने मेरा आदर नहीं किया, मैंने इतना सारा उसके लिए किया पर उसने मुझे कभी भी वो भाव नहीं दिया। ऐसा होता है कि मुझे यश नहीं मिलता, या फिर मैंने जितना उसके लिए किया उसने कभी मेरा मान नहीं रखा। आ, ऐसा होता है उसने मेरा आदर नहीं किया, उसने मेरा मुझे कुर्सी नहीं दी, या फिर ऐसा होता है हम कई बार उसकी भूखे उसके भूखे हो जाते हैं। पर वस्तुतः आपको मैं एक बड़ी अच्छी बात बताता हूं, ये मेरे दिमाग की उपज है, जरा सोच के देखिएगा कि मैं कितना सही बोल रहा हूं। आप बड़े आदरणीय हो, बड़े आदरणीय, आप इतने आदर के योग्य हो कि ये दुनिया और ये समाज और आपके परिवार के लोग उतना दे ही नहीं सकते। समझ में आई बात? आप इतने बहुमूल्य हो कि कोई आपकी कीमत लगा नहीं सकता। आप इतने आदरणीय हो कि कोई कितना भी आदर देगा वो आपके लिए कम ही है। ये अपने दिमाग में बिठा लीजिए, और जिस दिन ये बात अपने दिमाग में बहुत अच्छे तरीके से बिठा लिया, आपको कोई कितना भी आदर करे या कोई अपेक्षित करे, कोई आपको उप, मत, ना आदर दे, कोई फर्क ही नहीं पड़ेगा, क्योंकि आपको पता है कि आप उस सिंहासन पे अपने आप को बिठा करके रखा रखा हुआ है आपने, जहां आपको कोई दे ही नहीं सकता है। ये अत्यंत ऊंची बात होगी। और दूसरे, आप स्वस्थ हो जाइए, जहां कोई अगर माला पहना दे तो भी कोई बात नहीं है, और जो कोई कुर्सी उसे नीचे उतार कर बिठा दे तो भी कोई बात नहीं है। अरे हमें स्वस्थ होना है, मुझे पता है कि मुझे क्या चाहिए, सामने वाले से मैं वो क्यों अपेक्षा करूं कि वो मुझे देगा तब मैं स्वस्थ होऊंगा, वो मुझे आदर देगा तब मैं आ, स्वस्थ होऊंगा, और अनादर का पात्र बना देगा या फिर कभी अनादर कर देगा तो मैं अस्वस्थ हो जाऊंगा। ऐसा नहीं होना चाहिए। आप इतने आदरणीय हैं कि समाज आपको कभी भी उतना आदर दे ही नहीं सकता है। या तो आप अपने आप को वैसा बना लीजिए कि आप उतने आदरणीय हो जाएं, या तो फिर अपने मन में ही यह भाव विकसित कर लीजिए कि आपको आदर का कोई वो ना रहे, अपेक्षा ही ना रहे कि मुझे कोई मिलने वाला है, कोई बात नहीं, फर्क फर्क ना पड़े, ऐसा होता है। कुछ इसी तरीके से आज के कार्यक्रम का समापन करते हैं। तब तक के लिए इजाजत दीजिए। कल एक बार फिर से उपस्थित होंगे आप सबके सामने। दो मिनट का मौन कितना सही है आप खुद से विचार कर लीजिए। रविवार के कार्यक्रम के लिए सवाल अवश्य लिख दिया करिए। तब तक के लिए बहुत बहुत नमस्कार।